सूरत के एक कोचिंग में 21 लोगों की मौत के बाद अब पूरे देश में प्रसासन जाग गया है इसी सिलसिले में नगर पालिक निगम रीवा ने एक फरमान जारी किया है बहु मंजिला इमारतों की जाच होगी और अगर फायर सिस्टम नहीं पाया गया तो उन पर कड़ी कारवाई की जाएगी गुजरात जैसी घटना नहो इसके लिए नगर निगम बहुमजला इमारतों की जाच करेगा फायर इस्ट्रुमेंट ना होने पर होगी कारवाई कहा नगर निगम के प्रसासनिक अपसर ने गुजरात के सूरत में पिछले दिनों जो हुआ वह बहत दर्दनाक था इस तरीके की घटना रीवा शहर में ना हो इसके लिए नगर निगम ठोस कारवाई करेगा वह बहुंजला इमारतों की जाच करने जा रहा है जिन भी बहुंजला इमारतों में आग बुजाने के सेंत्र नहीं है उनके खिलाब कारवाई की तयारी करेगा र्षिपी nationale है तक बादमाव मनेरे लगए MARY नए ज बिजनी की मसीन भाइव हो में लगती था यूस वे लग़ीत papers कि अए तो इस तरह से सब्सक्राइब करते हैं अभी लगवक लोग सफल तो हुए है नया फाइर बिगड मंगाने पर वस्ता चल रही जो लगवागों साथ लागता है उसके लिए टेंडर वगरा किया गया है जाने पर करवाई हूनी ही चाहिए उस पर जरूरी है उनको फायर शिस्टम अगर मल्टि स्टोरी विल्डिंग है उसे फायर सिस्टम होना चाहिए बिने उसके तो परमीशन ही मिलनी चाहिए और सम्होता ऐसा हुआ भी है, तिल्पी प्लाजा में तो आपने देखा यह, सभी जगे फिर उनका फायर सिस्टम लगा हुआ है, रिवा सहर की सबसे बड़ी लंबी बिल्डिंग वही है, और उसमें भी था, प्रमा गोबिन पलेस में था, वो एक्टिव है कि नहीं है, उसको चेक करा लेते हैं, अगर नहीं है, तो कोई कारवाई होगी, बिल्कुल कारवाई होगी, नोटिस दिलाएंगों को ठीक कराएंगों, स्वास्ता दिगारी वाजमें देशित करूंगा की वो जा के चेक करें वहीं नगर निगम के पार्षद पिनोष शर्मा बहुमंजिला इमारतों की विवस्था देखने निकल पड़े शहर की बहुमंजिला इमारतों पर इसके लिए आया हुँ कि जितने विल्डिंगें बनी है आनन फानन में एक सब्ता के अंदर बड़ी विल्डिंगों में पावर सेफटी सिस्टम लगाया जाए, फायर सिस्टम लगाया जाए